Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। किसी भी देश, समाज व उसके नागरिकों के लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सबसे बड़ी है विराम। यह भी जरूरी है कि उस देश और समाज के नागरिक इस अहम अधिकार का इस्तेमाल समझदारी से करने वाले हों विराम। जरा सा भी संतुलन बिगड़ा तो स्थितियाँ उस शासन सत्ता के पास पहुँच जाती हैं जो अपने को सर्वशक्तिमान समझती है विराम। उसे उन अधिकारों को सीमित या नियंत्रित करने के अवसर मिल जाते हैं विराम। सत्ता भले ही किसी पार्टी की हो, शासक भले कोई हो, उसे अभिव्यक्ति की आज़ादी रास नहीं आती विराम। उनको भी जो विपक्ष में रहकर इस आज़ादी पर जरा से हमले पर जार जार आँसू बहाते हैं, पर सत्ता में आते ही गिरगिट की तरह रंग बदल लेते हैं। पैरा चेंज। अभिव्यक्ति की आज़ादी में ही प्रेस की आज़ादी निहित है विराम। दुर्भाग्यवश उसकी स्थिति भी नागरिकों के अभिव्यक्ति के अधिकार जैसी ही है विराम। हर राजनीतिक दल के लिए सत्ता में या सत्ता से बाहर होने पर उसकी परिभाषा और पैमाने बदल जाते हैं विराम। दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि हमारा मीडिया इस मामले में चूकने के साथ बिखर भी रहा है विराम। पहले जब अकेला प्रिंट था तब परिस्थितियाँ कुछ अच्छी थीं विराम। टीवी आया तो बिगाड़ शुरू हुआ और अब सोशल मीडिया के प्राकट्य के बाद तो स्थितियाँ काबू से बाहर जाती दिखाई दे रही हैं विराम। सभी माध्यमों में कर्ता धर्ताओं के अपने अपने संगठन हैं, लेकिन राजनीतिक पालाबंदी और जोड़-तोड़।
इतनी प्रभावी है कि किसी का किसी पर कोई नियंत्रण नहीं रह गया विराम। सत्ता इस स्थिति का उपयोग अपना शिकंजा कसने के लिए करती है विराम। भारत जैसे देश में जिसे आज़ादी मिले अभी महज तिहत्तर वर्ष ही हुए हैं, इस शिकंजे का कसा जाना मीडिया ही नहीं, नागरिकों के अभिव्यक्ति के अधिकार के लिए भी चिंताजनक है विराम। इससे पहले कि हालात बिगड़ें, असली मीडिया से जुड़े लोगों को मीडिया में घुस आई काली भेड़ों को बाहर कर देना चाहिए विराम। इसके लिए कुछ ही दिन पहले आए N B A S A के फैसले और मुंबई पुलिस के टीआरपी खरीद घोटाले के पर्दाफाश को आधार बनाया जा सकता है। पैराचेंज। प्रिंट मीडिया में सर्कुलेशन और टीवी मीडिया में टीआरपी के फर्जीवाड़े कैसे होते हैं, सब जानते हैं विराम। जानते बूझते भी सरकारें भी कार्रवाई तब करती हैं जब उनके हितों को चोट पहुंचती है विराम। एक बार सबको अपने अपने हितों से ऊपर उठकर इस मुद्दे को नागरिक और मीडिया की आज़ादी के दृष्टिकोण से देखना होगा, तभी हम राष्ट्र का भला कर पाएंगे, नहीं तो ऐसी अंधी सुरंग में बढ़ते जाएंगे जहां से निकलने पर हमें तानाशाही के सिवाय कुछ नहीं दिखेगा। स्टॉप।